हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। पिछले छः महीने के करंट अफेयर्स वाली सीरीज़ को हम लोग जारी रखेंगे, जिसमें टॉप 50 क्वेश्चंस एक वीडियो में कराई जाएगी। इससे पहले दो वीडियो ऑलरेडी आ चुकी है, नीचे कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर इस वीडियो को देख सकते हो। पहली बात। दूसरी बात, अगर ये तीसरी वीडियो चल रही है अभी, ये तीसरी, अगर आपको इसका पार्ट फोर भी चाहिए होगा तो नीचे पार्ट फोर जरूर कमेंट करें। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Black Panther fighter jet news में है आज के समय में। आपको बस ये बताना है कि ये जो किस कंट्री का एयरक्राफ्ट कैरियर है, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान या फिर चाइना का। तो यहाँ से आप आंसर देख लो, इसका आंसर क्या होगा, बी। अब देखिए बी होगा, इसका थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देते हैं। I N S Vikrant जो कि M I G twenty nine Black Panther के नाम से प्रसिद्ध है, ये इंडियन आर्मी एयरक्राफ्ट में शामिल हो जाएगा। यहाँ से आप इसकी फोटो भी देख पाओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। India recently announced plans for conducting first ever air force exercise with. हम लोग पहली बार, जी ये फर्स्ट एवर का मतलब होता है पहली बार आप किसी के साथ जो है एयरफोर्स एक्सरसाइज करने वाले हो, यूएसए के साथ, जापान के साथ, चाइना के साथ या फिर नेपाल के साथ। तो देखिए एक ऑप्शन तो ऐसे ही हटा, चाइना, चाइना के साथ तो हम लोग करेंगे ही नहीं। नेपाल के पास भी बहुत ताकतवर एयरफोर्स है नहीं, तो ये तो भी आंसर होगा नहीं। बचा यूएसए और जापान। यूएसए के साथ हम लोग पहले भी कर चुके हैं, ये पहली बार होगा जब हम लोग जापान के साथ ये एक्सरसाइज करने वाले हैं। कौन सी? एयरफोर्स। अब देखिए जापान के साथ हम लोग कभी भी नेवल एक्सरसाइज नहीं करते हैं, नौसेना। देखिए इसका रीज़न क्या है, नेवल एक्सरसाइज इसलिए नहीं करते हैं ना क्योंकि जापान के साथ भी हम लोगों के रिश्ते अच्छे हैं, साथ में रसिया के साथ भी हम लोगों के रिश्ते अच्छे हैं। और जापान और रसिया बहुत सारे आइलैंड पे जो है एक दूसरे के साथ जो है डिस्प्यूट है इन लोगों का। इन लोगों का कहना है कि ये आइलैंड इनको बिलोंग करता है, जापान बोलता है ये हमारे साथ बिलोंग करता है, और रसिया भी सेम बातों को दोहराता है, जिस वजह से दोनों में कॉन्ट्राडिक्शन है। हम लोग दोनों के साथ अच्छे फ्रेंडली रिलेशन एंजॉय करते हैं, जिस कारण हम लोग कभी भी नेवल एक्सरसाइज ना रसिया के साथ करते हैं ना ही जापान के साथ करते हैं, लेकिन एयरफोर्स एक्सरसाइज हम लोग जापान के साथ करते हैं। कहीं भी अगर आपको नेवल एक्सरसाइज दिखे तो आप लोगों को जापान और रसिया से दूर रहना होगा ऑप्शन में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Indian air Indian Army Chief Manoj Pande has been conferred with the honorary rank of Army General by which country? किस कंट्री के द्वारा जो है इनको आर्मी जनरल का जो ऑनरी रैंक है दिया जा रहा है? तो देखिए दो कंट्री है, दोनों एक दूसरे के जो नौ आई मीन आर्मी चीफ होते हैं उनको सम्मानित करती है। एक तो नेपाल है जो कि इंडियन को सम्मानित करती है, सम्मान देती है। इंडिया भी जो है नेपाल के जो आर्मी चीफ होते हैं उनको सम्मानित किया जाता है यहाँ पे। तो दोनों के बीच में कल्चरल टाई हैं, बहुत सामरिक रिश्ते भी हैं, जिस कारण हम लोग एक दूसरे को जो है ये अवार्ड देते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेपाल। नेपाल के साथ हम लोगों के साथ बहुत अच्छा रिलेशन है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
PM Modi will attend the 2022 SCO summit, which country will host this summit? कौन सी कंट्री जो है इसे होस्ट करने वाली है? एससीओ समिट जो है ये इस बार ना रसिया में होगा, ना बेलारूस में होगा, ना ही मंगोलिया में होगा, ये उज्बेकिस्तान में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से देखिए टोटल 15 कंट्रीज़ है जिनको आप यहाँ से देख पाओगे। ईरान भी है इसमें, इसमें आपको पाकिस्तान, इंडिया, रसिया भी दिखेगा। और ये कब होगा? 15 से 16 सितंबर के बीच ये हो चुका है, जिसमें पंद्रह लीटर, सॉरी पंद्रह लीटर क्या ही बोल रहा हूँ मैं, 15 लीडर्स जो है इसे अटेंड करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country won 2022 Asia cup tournament जो कि यूएई में हुआ था? यूना ये जो यूएई में एशिया कप हुआ था इसे किसने जीता था? पाकिस्तान ने, इंडिया ने, श्रीलंका ने या फिर बांग्लादेश ने? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है, बांग्लादेश अभी तक तो कोई अवार्ड, I mean जो एशिया कप टूर्नामेंट है इसे जीत ही नहीं पाया है, इसे आप हटा सकते हो। और इस बार भारत और पाकिस्तान दोनों नहीं जीत पाए, राइट आंसर होगा श्रीलंका। फाइनल जो है पाकिस्तान और श्रीलंका के बीच हुआ था, जिसमें श्रीलंका ने पाकिस्तान को हराकर ये टूर्नामेंट जीत लिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ और जो है समरी देख लेते हैं हम लोग। इंडिया नंबर वन रैंक पे, क्योंकि हम लोगों ने 14 टाइम्स यहाँ पे पार्टिसिपेशन रखी थी, 7 टाइम्स हम लोगों ने इसे जीता था। श्रीलंका 15 बार, 6 बार जीत चुका है, पाकिस्तान 2 बार इसे जीत चुका है और बांग्लादेश एक बार भी नहीं जीत चुका है। इंडियन आर्म फोर्स की जो विंग है वो पर्वत प्रहार नाम की एक्सरसाइज कर रही है। ये जो एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जा रही है कौन कर रहा है इसे? Indian air force, Indian army, Indian navy, तो या फिर सारे लोग मिलकर यहाँ पे कर रहे हैं। तो देखिए सारे लोग मिलकर पागल नहीं बना रहे हैं, गवर्नमेंट पागल नहीं बना रही है आपको। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंडियन आर्मी ये काम कर रही है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, पर्वत प्रहार। चलिए यहाँ से आप इसकी फोटो भी देख लो। और ये कहाँ पे हो रहा है? लद्दाख में हो रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। India will invite which country as a guest nation at 2023 G twenty summit? G twenty का समिट इंडिया में होने वाला है 2023 में। और हम लोग किस कंट्री को, देखिए जो भी कंट्री जो है इसे होस्ट करती है वो कंट्री ना किसी भी अलग जो इसमें शामिल हो या नहीं हो उसे इनवाइट कर सकती है एज ए गेस्ट मेंबर। तो हम लोगों ने इस बार बांग्लादेश को चुना है कि बांग्लादेश हमारे कंट्री में आकर यहाँ पे गेस्ट नेशन बन सकता है इस मीटिंग में। यहाँ से आप जो है इसकी फ़ोटो भी देख पाओगे। बांग्लादेश के साथ हम लोगों के बहुत अच्छे संबंध हैं, अच्छे रिलेशनशिप एंजॉय करते हैं, जिस कारण बांग्लादेश को हम लोगों ने इन्वाइट किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। India recently pulled out of which pillar of Indo Pacific economic framework? किस फ्रेमवर्क से इंडिया ने अपने आप को बाहर कर लिया है? तो यहाँ से आप देख पाओगे India pulls out of trade talks with USA lead Indo Pacific group. Indo Pacific group से इंडिया ने कह दिया भैया ये हमारे पल्ले नहीं पड़ रहा है, tata bye bye good night. यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. चलिए आगे बढ़ते हैं। Recently which country hosted the mega naval exercise called Kakadu 2020?
देखिए नेवल एक्सरसाइज की बात हो रही है यहाँ पे, इंडिया, चाइना, ऑस्ट्रेलिया या फिर यूएसए ये एक्सरसाइज करा रहा है। तो देखिए ये आपको दिखेगा, देख लो आप, इंडिया जो है इसे करा रहा है। इसमें आपको दरवी दरवीन ऑस्ट्रेलिया भी जिसमें जो है पार्टिसिपेशन इसकी रहने वाली है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, इसमें ऑस्ट्रेलिया भी शामिल होगा। आगे बढ़ते हैं, trees outside forest in India, ये जो है किस कंट्री के द्वारा रिसेंटली स्टार्ट किया गया है, जहाँ पे 28 लाख हेक्टेयर में ट्री कवरेज बढ़ाई जाएगी। सीधी सीधी बात है, ग्रीनरी को बढ़ावा देने की बात की जा रही है। कौन से कंट्री में होगा? यूएसए में होगा, फ्रांस में होगा, यूके में होगा या फिर जापान में होगा। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है यूएसए एंड इंडिया एस्टैब्लिश, तो ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंडिया और यूएसए करने वाला है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? USA option A. चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्रेट स्टार ऑफ अफ्रीका, ये न्यूज़ में आपको बताना है कि ये क्या है। अफ्रीका का पहला सैटेलाइट है, अफ्रीका का बिगेस्ट डैम है ये, या लार्जेस्ट डायमंड एवर फाउंड है, या फिर नन ऑफ the above. तो देखिए इसका राइट आंसर डायमंड होना चाहिए। यहाँ से आप डायमंड को देख पाओगे। ऑप्शन सी के साथ आपको जाना था, लार्जेस्ट डायमंड एवर फाउंड, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। As of 2022 which country is the largest bilateral lender to Sri Lanka? यानी कि सब श्रीलंका जो है किस देश से सबसे ज़्यादा पैसे कर्ज लिया हुआ है, आपको उस कंट्री का नाम बता देना है। चाइना, आपको अगर चाइना और इंडिया में डाउट हो रहा है ना, तो याद रखिए चाइना से भी ज़्यादा इंडिया ने जो है श्रीलंका को लोन दे रखा है। लेकिन हम लोग भाई हैं, हम लोगों ने श्रीलंका पे दबाव, एक्स्ट्रा प्रेशर कभी नहीं बनाया है। चाइना ये काम बखूबी करता है। एक्चुअली चाइना जो है इंटरेस्ट रेट बहुत हाई लेवल पे लेता है और जहाँ पे लोन डूबने के खतरे होते हैं वहाँ भी चाइना इन्वेस्ट कर देता है और उस कंट्री के जो भी रिसोर्सेस हैं उसे यूज करता है। फिलहाल राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, यहाँ से आप देख पाओगे 968 मिलियन लोन्स हम लोगों ने दिया है और चाइना को हम लोगों ने सरपास कर लिया, यानी कि चाइना को पीछे छोड़ दिया है। आगे बढ़ते हैं, कजाकिस्तान की बात हो रही है, आपको बताना है कजाकिस्तान की नई कैपिटल क्या है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा देख ले, देख सकते हो आप यहाँ से, यहाँ से देख लीजिए, इन्होंने जो है नूर सुल्तान से अस्ताना इसका कर दिया, यानी कि डी आंसर इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा अस्ताना अब नई कैपिटल है। अगर पुराना पूछा जाए तो नूर सुल्तान आपको बताना है, लेकिन फिलहाल डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country will soon get its first women prime minister? कौन से देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनने वाली है? जापान, इटली, ऑस्ट्रेलिया या फिर चाइना? तो देखिए इटली इसका राइट आंसर होना चाहिए। यहाँ से देख सकते हो आप, इटली में पहली बार जो है महिला प्रधानमंत्री बनने वाली है, जिनका नाम है मिलोनी। यहाँ से राइट आंसर आप देख सकते हो, इनकी फोटो भी देख पाओगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. चलिए आगे बढ़ते हैं।
Which Indian women cricketer retire recently? तो देखिए दो नाम है यहाँ पे, एक मिताली राज और एक झूलन गोस्वामी। लेकिन झूलन गोस्वामी पहले ही क्रिकेट को टाटा बाय बाय बोल चुकी है और झूलन गोस्वामी ने हाल में ही किया है, यानी कि डी इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which nation join Quad military exercise for the first time in 2021? Quad military exercise जो है पहली बार करी जा रही है 2021 में। ये कहाँ पे होने वाला है? जर्मनी में, कनाडा में, रसिया में या फिर बेल्जियम में? तो देखिए कौन सी जो नेशन है वो क्वाड मिलिट्री एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करने वाली है। कनाडा जो है क्वाड को जल्द ही ज्वाइन करेगा नेवल एक्सरसाइज जो कि पैसिफिक ओशियन में होने वाला है। आगे बढ़ते हैं। Hurricane Ian is news in this days, आपको बताना है कि ये किस कंट्री को हिट करेगा। तो इसका राइट आंसर यूएसए होना चाहिए। मैं देख लेता हूँ एक बार, यहाँ से देख सकते हो आप यूनाइटेड स्टेट्स, जी हाँ, और यहाँ से आप इसकी फोटो भी देख पाओगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा, अमेरिका पे ये हिट करने वाला है, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, जिनको हाल में ही प्राइम मिनिस्टर के लिए नेम कर दिया गया है, वो किस कंट्री के हैं? यूएई, कुवैत, कतर या सऊदी अरेबिया? तो राइट आंसर सऊदी अरेबिया होना चाहिए। जी हाँ, सऊदी अरेबिया के क्राउन प्रिंस थे ये, अब इनको प्राइम मिनिस्टर बनाया जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which airport has become the first and only 5G enable airport in India? यानी कि 5G की सर्विस पूरे भारत में आपको इसी एयरपोर्ट पे एकमात्र एयरपोर्ट है जहाँ पे सर्विस दी जा रही है। तो ये क्या है? ये कोचिन है, गुवाहाटी है, न्यू दिल्ली है या हैदराबाद है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दिल्ली एयरपोर्ट पे आप जो है 5G service enjoy कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स 2022, ये जो है तीन साइंटिस्ट को शेयर करके दिया गया है। आपको बताना है उन्होंने कौन सा काम किया था जिसके लिए ये ऑनर इनको मिल रहा है। न्यूक्लियर फिजिक्स के लिए, क्वांटम मैकेनिज्म के लिए। तो देखिए इसका राइट आंसर बी ही होना चाहिए। फिर से एक बार मैं देख लेता हूँ, यहाँ से आप देख पाओगे। देखिए क्वांटम फिजिक्स के लिए इनको अवार्ड मिला हुआ है। तीनों साइंटिस्ट की फोटो भी यहाँ से देख सकते हो आप। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। एलेक्स, मैं पूरा नाम नहीं पढ़ूंगा, प्रोनाउंसिएशन बहुत ही खराब हो जाएगी। एलेक्स को जो है पीस प्राइज मिला हुआ है, ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं आपको बताना है। यूएसए से, बेलारूस से, फ्रांस से या फिर स्वीडन से। तो देखिए Belarus, Russia, Ukraine right activist win Nobel peace prize. यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे। ये क्या, ये कहाँ से आते हैं? बेलारूस से आते हैं और इन्होंने जो है बेलारूस के जो प्रेसिडेंट हैं उनकी बहुत आलोचना करी थी। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी, बेलारूस से ये आते हैं। आगे बढ़ते हैं। In term of nominal GDP Germany की रैंक पूरे वर्ल्ड में कौन सी रैंक आई हुई है? फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ या फिर थर्ड? तो देखिए यहाँ से आपको दिख जाएगा जर्मनी अभी फोर्थ रैंक पे है। इंडिया जल्द ही इसे जो है पीछे कर देने वाला है, बहुत जल्द इसे पीछे कर देगा। आगे बढ़ते हैं। When is the annual Indian foreign service, यानी कि हम लोग जो है annual day Indian foreign service का कब सेलिब्रेट करते हैं?
आठ अक्टूबर, नौ अक्टूबर, सात या फिर छः अक्टूबर को। तो देखिए नौ अक्टूबर को हर साल I F S day celebrate किया जाता है और हमारे external affair minister S Jaishankar की फोटो आप यहाँ से देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, white shipping information exchange agreement sign हुआ है इंडिया और किस कंट्री के साथ? तो देखिए न्यूजीलैंड, रसिया, जापान या फ्रांस। तो न्यूजीलैंड इसका राइट आंसर होना चाहिए। फिर भी मैं एक बार आप लोगों को दिखा दूं, यहाँ से, यहाँ से देख लीजिए, इंडिया एंड न्यूजीलैंड ने साइन कर लिया है कि यहाँ पे वाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज, यानी कि एक दूसरे को ये जो है इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करेंगे regarding shipping. Which country has launch the QAFO I one satellite? देखिए आपको बताना है कि ये जो सीक्रेट ऑप्शन है इसके बारे में जानेंगे, चाइना, साउथ कोरिया, जापान या फिर रसिया। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चाइना। चाइना पूरे स्पेस में बहुत आगे बढ़ रहा है अदर कंट्री के मुकाबले में। यूएसए के बाद चाइना नंबर टू पे है, जो कि बहुत सारे स्पेस मिशन को प्रमोट कर रहा है। अगला वार स्पेस के द्वारा ही लड़ी जाएगी, याद रखिएगा इस बात को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, चाइना, ए ऑप्शन होगा। IMF has cut down India's GDP growth forecast to what percent in 2022? यानी कि आईएमएफ के अकॉर्डिंग इंडिया की जीडीपी क्या रहने वाली है 2022 में, नौ percent, six point six point eight percent, four या फिर वन। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 6.8। और इन्होंने कह दिया है ग्लोबल रिसेशन आने वाला है, ग्लोबल इकोनॉमी को खतरा हो रहा है और इससे भी खराब सिचुएशन अभी भी आ सकती है, इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड में। आपको बताना है आईएमएफ जो है, ये जो नीचे आपको कंट्री के नाम दिख रहे होंगे, कौन सा कंट्री आईएमएफ का पार्ट नहीं है, ईरान, नॉर्थ कोरिया, रसिया या फिर वेनेजुएला। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नॉर्थ कोरिया जो है आईएमएफ का पार्ट नहीं है। आईएमएफ बेल आउट पैकेज जारी करती है, किसी कंट्री में पैसे की दिक्कत आ गई, फाइनेंशियल क्राइसिस आ गया, या फिर लोगों को मदद की ज़रूरत है, बाढ़ आ गया, या फिर कोई सूखा सूखा हो गया है, फेमाइन आ गया या फिर फ्लड आ गया, तो ऐसे सिचुएशन में आईएमएफ उसे रेस्क्यू करता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा फिलहाल, नॉर्थ कोरिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is India's rank in world for reducing inequality? यानी कि इंडिया की रैंकिंग क्या है जहाँ पे सारे लोग मिल मिलजुल कर रहे हैं और यहाँ की इनइक्वालिटी यानी कि किसी के पास बहुत पैसा हो, बहुत पैसा किसी के पास नहीं हो, इसे इनइक्वालिटी बोला जाता है। तो हमारी रैंक कितनी आई है, 154, 169 या फिर 123। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा, हम लोग सिक्स रैंक की हम लोगों ने जो है जंप लगाई और 123 पे पहुंच चुके हैं। कहाँ पे पहुंच चुके हैं, 123। ऑप्शन डी आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। India's nuclear ballistic missile submarine जो कि सक्सेसफुली टेस्ट हो चुका है, आपको बताना है उसका नाम, आईएनएस वेला, आईएनएस अरिहंत या फिर चक्रा या फिर कोई नहीं। तो देखिए इसका राइट आंसर बी था, यानी आईएनएस विक्रांत जो है जिसने ये सक्सेसफुली बैलिस्टिक मिसाइल को पास कर लिया है। यहाँ से आप INS Vikrant hit the target और इन्होंने टारगेट को जो है हिट कर दिया था। आगे बढ़ते हैं। Which nation and India have agreed to extend the vaccine action programme joint declaration. तो देखिए इसका राइट आंसर यूएसए होगा। यूएसए ने कहा इंडिया को कि हम लोग जो है वैक्सीन पे काम करेंगे, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
Which country does not share a border with Egypt? Egypt के साथ कौन सा कंट्री बॉर्डर शेयर नहीं करता है? तो यहाँ से आप जो है आंसर आप लोगों ने देख लिया, सूडान जो है इजिप्ट के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता है। Who has been appointed as the new chief justice of India? India के नए चीफ जस्टिस का नाम क्या है? तो देखिए डी वाई चंद्रचूड़ इनका राइट आंसर होगा, यहाँ से आप देख सकते हो। एक्चुअली ये आंसर रॉन्ग आ चुका है, खैर कोई बात नहीं, इसका राइट आंसर फिलहाल यही मैं बता दूँ, डी वाई चंद्रचूड़ होगा इसका, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, where does the prime minister of UK work, यानी कि देखिए इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन वो जहाँ पे उनका जो रेसिडेंशियल है, यानी कि जहाँ पे वो निवास स्थल है, उसे क्या बोला जाता है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। सेवन रेस कोर्स रोड बोला जाता है इंडिया के पीएम जहाँ पे रहते हैं। इंडिया के प्रेसिडेंट कहाँ पे रहते हैं वो नीचे कमेंट करके आप लोग को बता देना है। वहाँ पे गुलाब, आपको अलग-अलग तरह के गुलाब के बगीचे भी मिलेंगे जो कि साल में ठंड में एक बार खुलती है, विंटर सीजन में आप देख सकते हो उसे जाकर। तो फिलहाल यहाँ पे पूछा गया यूके के पीएम जहाँ पे काम करते हैं उसे क्या कहा जाता है, तो देखिए बी आपका राइट आंसर होगा, टेन डाउनिंग स्ट्रीट, यानी कि बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हो। और ऋषि सुनक जो कि हिंदू हैं और वो वहाँ के पीएम बन चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, the Indian railway plans to achieve net zero carbon emission by which year, यानी कि इंडियन रेलवे जो है ये नेट जीरो कार्बन एमिशन किस ईयर को हासिल कर लेगा, 2023, 2024, 2025 या 2030 में। तो देखिए 2030 में हम लोग जो है कार्बन प्रोड्यूस नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं, प्लेन लैंग्वेज एक्ट किस कंट्री ने जो है पास कर दिया है, यहाँ से देख सकते हो आप, फ्रांस, यूएसए, न्यूजीलैंड या फिर चाइना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यू देखिए न्यूजीलैंड ने कह दिया कि भैया आप लोग जो भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है उसमें बिल्कुल ईजी इंग्लिश लिखिए ताकि हर कोई इंसान इसे समझ पाए। अब बड़े-बड़े वर्ड या फिर भारी-भारी वोकैब की यूज करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छी बात है। आगे बढ़ते हैं, which country has withdraw recognition of Jerusalem as the capital of Israel, यानी कि किस कंट्री ने पहले जो है जेरूसलम को कैपिटल मान रखा था इसराइल के लिए, अब बोला नहीं भैया हम नहीं मानते। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ये तो राइट आंसर हुआ। एक और बात मैं आपको बता दूं, इंडिया इसराइल के कौन से कैपिटल को मानता है? इसराइल जो है उसका जो कैपिटल जेरूसलम इसराइल खुद बताता है उसे मानता है, या फिर कोई और जगह है जिसको इंडिया कैपिटल मानता है। आगे बढ़ते हैं, ISRO recently launched human space flight expo, यह किस सिटी में किया गया था? तो यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे, ये बेंगलुरु में किया गया था। कहाँ किया गया था? बेंगलुरु, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Which West African country has reported its first outbreak of deadly Marburg virus? ये कहाँ पे हुआ है आपको बताना है, साउथ अफ्रीका, नाइजीरिया, घाना या गाम्बिया। तो इसका राइट आंसर गाम्बिया, जी हाँ, यहाँ से आप देख पाओगे घाना इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? घाना, यानी कि ऑप्शन सी के साथ आपको जाना था। चलिए आगे जाएंगे हम लोग। Who has been elected as a new president of Sri Lanka? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो यहाँ से आप देख लीजिए, यहाँ से आप देख पाओगे विक्रम, जी हाँ, यहाँ से आप देखते लो विक्रम रणसिंघे को जो है प्रेसिडेंट के लिए चुन लिया गया है, यानी कि ऑप्शन आपका जो है यहाँ से आप देख पाओगे ऑप्शन ए इसका जो राइट आंसर है रानिल विक्रमसिंघे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। How many apps have been deleted from the Google Play Store due to the attack of Joker malware? कितने ऐप को यहाँ से टाटा बाय बाय कह दिया गया है? तो टोटल 50 ऐप्स हैं जिनको बताया गया कि भैया अब गूगल प्ले स्टोर में आप नहीं रहोगे, टाटा हो गया ये। आगे बढ़ते हैं, चिप 4 जो है यूएसए ने बनाया है, आपको बस ये बताना है कि which countries are part of it. ये जो अलायंस चिप 4 बनाई गई है इसमें कौन-कौन सा कंट्री पार्टिसिपेशन रहने वाला है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, यहाँ साउथ कोरिया आपको दिखेगा, ताइवान दिखेगा, जापान दिखेगा और यूएसए तो खुद है ही। तो राइट आंसर आप लोगों को पता चल चुका है। आगे बढ़ते हैं, एम एच सिक्सटी आर, यहाँ से देख लो एम एच सिक्सटी आर जो है, टू एम एच सिक्सटी आर जो है, जो मल्टी रोल हेलीकॉप्टर्स हैं, ये आपको जो है कौन सी इंडियन नेवी जो है इसे रिसीव करने वाली है, कौन सी कंट्री से ये रिसीव होने वाला है। इसराइल इसे देने वाला है, यूके देगा, यूएसए देगा या फिर जर्मनी देगा। तो यहाँ से आप देख पाओगे ये जो चॉपर है हम लोग जो है यूएसए से इंपोर्ट करने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं, Colonel Magiya has been elected, आपको बताना है इंटरिम पीएम इसको बनाया गया है, ये किस कंट्री के हैं, मॉरिशस के, मालदीव के, माली के या फिर साउथ अफ्रीका के। तो देखिए यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे अपॉइंटेड, यहाँ से आप देख पाओगे इनको अपॉइंट किया गया है माली, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी के साथ आपको जाना था। फिलहाल हम लोग बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर जो कि आपके सामने ये रहा। Who has been awarded UNESCO peace prize 2022? तो यूनेस्को पीस प्राइज के लिए किसको दिया गया है? तो अंजेला मेर्कल, यहाँ से देख लेता हूँ एक बार फिर, जी हाँ, अंजेला मर्कल जो कि जर्मनी की चांसलर थी, इनको ये अवार्ड दिया गया है, यानी कि ऑप्शन सी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, the 300 long Atal bridge has been inaugurated in which city? कौन से शहर में इसे बनाया गया है? यूपी, बिहार, गुजरात या फिर केरला में? तो देखिए इसका राइट आंसर देखो, यहाँ पे सिटी पूछा गया है, ऑप्शन आप देख लो सारे स्टेट के हैं, ए के साथ आपको जाना था, सिंपल सा। देखिए बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की कभी-कभी ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन हो गया गड़बड़। यहाँ से देख लो, actually Gujarat PM to inaugurate pedestrian only Atal bridge on Sabarmati river today. तो देखिए ये फॉर्मूला फ्लॉप हो गया, sorry for that. Right answer आपका ऑप्शन सी होगा। कोई अगर सिटी का नाम जानता है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से देख लीजिए, एक पावर प्लांट जो है हाल में न्यूज़ में है, ठीक है, जैप्रोजिया पावर प्लांट जो है न्यूज़ में, आपको बताना है कि ये कहाँ आपको देखने को मिलेगा, ये किससे संबंधित है, यूक्रेन रसिया वॉर से, ताइवान ताइवान टेंशन से, या फिर सर्बियो कॉसवो टेंशन से, या इसराइल गाजा कॉन्फ्लिक्ट से। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। ये न्यूक्लियर प्लांट था जो कि रसिया ने बोला कि यहाँ पे ब्लास्ट वगैरह हो चुकी है, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं था, इसे बचा लिया गया है, यानी कि इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। International day against nuclear test ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो यहाँ से देख लीजिए 29 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे से ये किया गया है और 29 अगस्त को ही न्यूक्लियर टेस्ट के अगेंस्ट जो है सारे कंट्री मिलकर आगे आते हैं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country has been once again beat its own record for world lowest fertility rate? यहाँ पे बहुत जो है लोवेस्ट फर्टिलिटी रेट हो चुकी है, यानी कि यहाँ पे बच्चे कम पैदा हो रहे हैं, लोग मर रहे हैं। South Korea, Japan, North Korea या फिर रसिया। तो देखिए इसका राइट आंसर है साउथ कोरिया। एक्चुअली यहाँ पे महंगाई इतनी बढ़ चुकी है कि बच्चों को पालना, बड़ा करना उसे यहाँ पे बहुत बड़ी बात है, इसलिए लोग कम बच्चे पैदा कर रहे हैं। राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन ए साउथ कोरिया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। डायमंड लीग चैंपियन जो है हाल में ही कौन बना है? पीवी सिंधु, नीरज चोपड़ा, विराट कोहली या हिमा दास। तो देखिए यहाँ से आप फोटो देख चुके होंगे, राइट आंसर भी आपको पता है, option B is the right answer. Olympic में पीवी सिंधु ने कौन सा मेडल इंडिया के लिए जीता था? नीचे कमेंट करके बताइए अगर वीडियो आपने यहाँ तक देख ली है तो। जाते जाते aspirant challenges in a news में जो है ये रहने वाला है, एक्चुअली था ये, आपको बताना है कि ये किससे रिलेटेड है, इंडियन नेवी से, इंडियन एयरफोर्स से, इंडियन आर्मी से या फिर ब्लैक कार कमांडोज से। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, यहाँ से आप पीएम मोदी की फोटो देख पाओगे। PM Modi unveils aspirant challenges for Indian Navy, idea मिल चुका होगा आपको। और राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये इंडियन नेवी के सामने जो चैलेंजेस आ रहे हैं उससे इंडिया कैसे टैकल करेगा, इन चीज़ों से कैसे बचेगा, उसके बारे में है, यानी कि राइट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके सामने ये रहा, Gazprom is in a news these days. आपको बताना है कि ये जो जैक प्रॉम है ना, ये न्यूज़ में रहा है खाली बहुत सारे दिनों के, एक्चुअली इन दिनों में जो है ये बहुत न्यूज़ में था। ये किस कंट्री की कंपनी है आपको ये बताना है, ये इंडिया की कंपनी है, चाइना की, रसिया की या फिर यूक्रेन की। तो देखिए ये रसिया की कंपनी है, जहां से इन्होंने जो यूरोपियन बायर्स हैं इनको बोल दिया कि ये गैस सप्लाई जो है इसकी कोई गारंटी नहीं कि आपको गैस मिल ही जाएगा विंटर में। देखिए जितने भी यूरोपियन कंट्री है ना, सर्दी वहाँ पे जम के पड़ती है और ऐसे में शरीर को गर्म करने के लिए, कमरे को गर्म करने के लिए, पानी को उबालने के लिए, इन सारे डेली एक्टिविटीज़ के लिए उनको गैस सप्लाई की बहुत ज़रूरत पड़ती है। गैस के द्वारा ही ये खाना पकाते हैं और रूम हीटर वगैरह की का जो यूज़ करते हैं। तो इसके लिए रसिया ने कह दिया कि भैया तुम लोग मेरे ऊपर सेंसन्स बार बार लगाते जा रहे हो ना, तो मैं गारंटी नहीं दे सकता कि आपको कंटिन्यूअसली गैस की सप्लाई होगी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? रसिया यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नीचे कमेंट करके रसिया के प्राइम मिनिस्टर का, जी हाँ प्रेसिडेंट का नाम तो आप लोगों को पता ही होगा, फिर भी कमेंट कर देना रसिया के प्रेसिडेंट और वहाँ के प्रधानमंत्री, I mean prime minister of Russia कौन है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। अधिक पावरफुल राष्ट्रपति ही यानी कि प्रेसिडेंट होता है, बट वहाँ पे प्रधानमंत्री का भी पद होता है। जैसे इंडिया में राष्ट्रपति है जिसकी पावर प्रधानमंत्री से कम ही होती है। ऑन पेपर की बात नहीं कर रहा हूँ, रियलिटी की बात कर रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके सामने ये रहा, इंडिया के पासपोर्ट की रैंकिंग क्या है? जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया गया है उसमें इंडिया की रैंकिंग क्या रही थी? नाइन्टीथ, टेंथ, वन वन फाइव या फिर एटी सेवन। तो देखिए इंडिया की जो रैंकिंग रही थी एटी सेवन्थ रही थी। और देखिए ये रैंकिंग का क्या मतलब होता है, अब आप पूछोगे कि चलो 87 है या फिर 1 ही हो गया तो क्या हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं, पहले नंबर पे जापान था। पहले नंबर पे कौन था? जापान था। जापान की जो पासपोर्ट है वो बहुत ही पावरफुल है। एक्चुअली ये लिखा नहीं रहा है, I don't know, शायद स्क्रीन प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number, sorry, option number D, India की रैंकिंग 87 थी। यहाँ से आप जो है देख भी पाओगे, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। इंडिया की जो रैंकिंग है वो 87 थी। हम लोगों ने जो है जंप भी लगाया है, 199 कंट्री के बारे में यहाँ पे बात की गई है, उसमें हम लोगों का पोजीशन 87 है। एक्चुअली पासपोर्ट को ऐसे समझा जा सकता है ना कि आपको किसी भी कंट्री में वीज़ा ऑन अराइवल, यानी कि वहाँ पहुँचो और आपको वहाँ पे वीज़ा मिल जाए, यानी कि आपको वीज़ा के लिए अप्लाई करने की ज़रूरत ना हो। तो इस मामले में चाइना इज़ ऑन टॉप. चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है? इंडिया ने एक एग्रीमेंट साइन किया है किस कंट्री, अफ्रीकन कंट्री के साथ, जहां से चीता हम लोग लाने वाले हैं। एक्चुअली चीता आ चुका है, ये करंट अफेयर्स पिछले छः महीने का है। तो हम लोगों ने यहाँ से देख लीजिए, नामीबिया से जो है चीते मंगवाए थे। कुल कितने चीता को इंडिया में लाया जाएगा, नीचे कमेंट करके बताइएगा। और आप लोगों ने वो फोटोज़ वगैरह देखी ली होगी जहाँ पे पीएम मोदी ने अपने बर्थडे के दिन यानी कि सेवनटीन सितंबर को ये चीता इंडिया में लाए गए थे और इनको जो है मध्य प्रदेश में छोड़ा भी गया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number C. यहाँ पे आर्टिकल में देख सकते हो कि 15 अगस्त तक आएंगे, लेकिन इसको सेवनटीन सितंबर को लाया गया इंडिया में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country was the top choice for Indian nationals who renounce their Indian citizenship in 2021? देखिए इंडिया के बहुत सारे जो नागरिक होते हैं, I mean engineer, doctors, वो अलग अलग कंट्री जाकर अपना जो है लाइवलीहुड यानी कि अपना जीवन यापन करते हैं। तो ऐसे में कितने इंडियंस ने ना अलग कंट्री की सिटीजनशिप ले ली है, आपको बताना है। तो देखिए सबसे ज़्यादा जो इंडियन है ना वो यूएसए में जाकर यूएसए सिटीजन बन जाते हैं। सुंदर पिचाई हो या फिर बहुत सारे नाम आपको दिखेंगे। राइट आंसर क्या होगा? Option number B.
देखिए, अगर आपको इस तरह की और इसकी जो सीरीज चाहिए होगी तो पार्ट थर्ड नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा। पार्ट ए ऑलरेडी बन चुका है, नीचे जो है आप कमेंट सेक्शन में जाकर इसे देख सकते हो। पार्ट थर्ड अगर आपको चाहिए तो पार्ट थर्ड जरूर नीचे कमेंट करके बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, who will be the India's fifteenth president, यानी कि इंडिया के फिफ्टींथ प्रेसिडेंट कौन बनी है? तो बहुत ही आसान सा ये आंसर है, ये हो जाएगा द्रौपदी मुर्मू। उड़ीसा की ये रहने वाली है और पहली आदिवासी महिला है जो कि देश की राष्ट्रपति बन चुकी है। उड़ीसा में इन्होंने जो है एमएलए का भी चुनाव लड़ा, जीता भी, एक बार उनको हार भी मिली थी, लेकिन इसके बाद ये झारखंड की राज्यपाल भी रह चुकी है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which country recently declared that it is a planning or one trillion dollar skyscrapers? देखिए one dollar actually one trillion dollar की बात हो रही है यहाँ पे, तो वो कौन सा कंट्री है जो इस तरह के प्लान को बना रहा है? यूएई, सऊदी अरेबिया, यूएसए या फिर चाइना? तो यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे, सऊदी अरेबिया ये प्लान बना रहा है, यानी कि ऑप्शन बी आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। मैं तो कहूँगा क्वेश्चंस ये वीडियो को दो तीन बार देख लें ताकि एग्जाम में आपका रिवीजन हो जाए और आपको फिर से याद करने की ज़रूरत ना पड़े। How much recently GST will be levied on pre-packaged and label food item, यानी कि जो खाना पैक में है, जैसे लस्सी हो गया, लस्सी वाले आइटम, दूध वाले आइटम हो गए, चावल हो गया, जो 25 केजी से कम है या 25 केजी के बराबर है, उस पर कितने परसेंट जीएसटी बढ़ा दी गई है, कितने परसेंट की जीएसटी लगेगी। तो यहाँ से देख लो, 5% जीएसटी जो है 25 किलो तक के आइटम पे लगाया जाएगा। अगर आप एक लीटर जो है कोई भी दही वगैरह भी लेते हो खाने वाले आइटम्स में, एक किलो मैदा ले लेते हो, आटा ले लेते हो, चावल ले लेते हो, कुछ भी आप एक किलो वगैरह अगर खरीदते हो से लेकर 25 किलो तक आपको 5% का एडिशनल जीएसटी लगेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which film has won the best feature film at sixty eighth national film award? Sixty eighth national award में जो है सबसे अच्छी फिल्म किसे दिया गया है? बेस्ट फीचर फिल्म की बात हो रही है यहाँ पे। Testimony of Anna, Soorarai Pottru, K G F two या फिर तानाजी। तो देखिए यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे, जो सबसे बेस्ट फीचर फिल्म है उसको मिला है सोराराई पोत्रू को, और यहाँ से सूर्या की फोटो भी देख सकते हो, इस फिल्म के लिए इनको अवार्ड भी मिल गया है। Winston Churchill leadership award was recently presented to which country, which leader, यानी कि किस लीडर को जो है ना विंस्टन चर्चिल लीडरशिप अवार्ड मिला है। ये देखिए यूके ना अलग-अलग कंट्री के लीडर्स को ये जो है देता है, उन्हें सम्मानित करता है। तो यहाँ से आपने पढ़ लिया होगा और आंसर भी आपको पता चल चुका होगा। बोरिस जॉनसन ने ये अनाउंसमेंट करी है, यानी कि ये यूके जो है अवार्ड देगा दूसरे को। जो बाइडन को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी या प्रेसिडेंट व्लादिमीर जेलेंस्की या फिर शिंजो आबे, जापान के ये जो प्रधानमंत्री रह चुके हैं। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। देखिए यूक्रेन ने बहुत बहादुरी के साथ रसिया का सामना किया है और रसिया को बहुत डैमेज पहुंचाया है, जिस कारण से विंस्टन चर्चिल अवार्ड जो है इनको मिलने वाला है। यहाँ से आप फोटो भी देख सकते हो, दोनों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करी है। और यहाँ से बोरिस जॉनसन जो कि यूके के एक्स प्रेसिडेंट रह चुके, एक्चुअली हो चुके हैं अभी रिसेंट टाइम में। करंट अफेयर्स का तो यही खासियत है कि ये हिस्ट्री भी बन जाता है कभी-कभी। तो बोरिस जॉनसन के बाद अभी इंडिया में, इंडिया मूल के, इंडियन ओरिजिन के वहाँ पे प्रेसिडेंट बनाए गए हैं। आपको ना एक्चुअली नाम उनका बताना है कि कौन वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर बने। एक्चुअली प्राइम मिनिस्टर ही होता है यूके में, प्रेसिडेंट नहीं होता। आपको बताना है अभी रिसेंटली इंडियन ओरिजिन के किनको जो है वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है। Which shipyard constructed India's first indigenously aircraft carrier INS Vikrant. तो देखिए आईएनएस विक्रांत जो है ना, ये कौन से शिपयार्ड पे डॉक करेगा? यहाँ पे ऑप्शंस देख लीजिए, कोचिन शिपयार्ड और भी सारे ऑप्शंस हैं, मैं आपको आंसर की तरफ ही ले चलता हूँ। तो देखिए यहाँ से आप देख पाओगे आंसर ए और यहाँ से आप देख पाओगे कोचिन शिपयार्ड, यानी ये जो फर्स्ट डिलीवरी होगी इसकी एयरक्राफ्ट की नेवी को यहाँ से दी जाएगी। कहाँ पे दी जाएगी? इसे दिया जाएगा option number, wait minute, A ही इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि कोचिन में इसे जो है नेवी को सौंप दिया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which nation has been stripped of its ICC membership, यानी कि किसे जो है आईसीसी के मेंबर से, यहाँ से आप देख पाओगे, देखिए यहाँ से देख पाओगे cricket Russia stripped of ICC membership for non compliance, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा? रसिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which Indian economist has been appointed as the chief economist of the World Bank? World Bank का इनको जो है चीफ इकोनॉमिस्ट बनाया गया है, उनका नाम क्या है? उर्जित पटेल, रघुराम राजन या इंद्रमित गिल या फिर ई राघवन। तो देखिए राइट आंसर इंद्रमित गिल ही होना चाहिए, फिर भी मैं एक बार आपके लिए श्योर हो लेता हूँ। बिल्कुल इंद्रमित गिल को जो है चीफ इकोनॉमिस्ट बनाया गया है वर्ल्ड बैंक के लिए। बहुत important question. Which two countries will organise the everything about water expo 2022? तो ये दो कंट्री कौन है जो वाटर एक्सपो करने वाली है? Israel, USA, Israel India, Israel Russia, Israel Saudi Arabia. तो यहाँ से आप देख पाओगे इंडिया और इसराइल। आपने एक फोटो भी पुराने वाली देख रखी होगी जहाँ पे पीएम मोदी बेंजामिन नेतन्याहू के साथ जो है सी वाले, यानी कि जो सॉल्टी वाटर है वो ग्लास में पी रहे थे। आफ्टर उसे जो है अच्छे से प्यूरिफाई किया गया था। एक जो है एक छोटा सा जो है गाड़ी भी गिफ्ट किया गया था। गाड़ी एक्चुअली वो प्यूरीफायर ही था जहाँ पे आप उसको पोर्टेबल है, यानी कि एक जगह से दूसरे जगह लेकर जा सकते हो। राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंडिया और इसराइल, यानी कि ऑप्शन बी आपका क्या होगा? एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर, which state is the venue of India Oman joint military drill Al Naz. तो देखिए कौन सा कंट्री है India Oman joint military exercise करने वाला है, कहाँ पे ये होने वाला है। तो देखिए इसका राइट आंसर सिक्किम होना चाहिए। फिर से एक बार मैं देख लेता हूँ। देखिए यहाँ से जो, सॉरी सिक्किम नहीं है, ये राजस्थान है, राजस्थान में ये किया जाएगा और इसमें इंडिया और ओमान जो है पार्टिसिपेट करेंगे, यानी कि ऑप्शन बी आपका क्या होगा, एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। In which country the largest pink diamond in 300 year named Lulu Rose. Lulu Rose इसका नाम रखा गया है, तीन साल, तीन सौ साल पुराना ये डायमंड है। इसका नाम क्या है और ये कहाँ मिला था? अंगोला में, कॉन्गो में, श्रीलंका में या फिर जिम्बाब्वे में। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा, वेट अ मिनट, एक्चुअली ये होगा अंगोला, ये अंगोला में मिला था। ऑप्शन ए आपका क्या होगा, एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which religion is followed by the most people in the Taiwan. Taiwan में किस धर्म के लोग सबसे ज़्यादा रहते हैं? हिंदू, हिंदुइज्म यानी कि हिंदू धर्म को मानने वाले, इस्लाम को, क्रिश्चियनिटी को या बुद्धिज्म को। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, यहाँ से आप देख पाओगे सबसे ज़्यादा जो है आपको यहाँ पे बौद्धिस्ट मिलेंगे, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, how much foreign exchange did ISRO earn through satellite launch. देखिए इसरो ना बड़ा अच्छा काम कर रहा है, अलग-अलग कंट्रीज के सैटेलाइट को हम लोग लॉन्च कर रहे हैं और बहुत ही चीपर प्राइस पे। और भी कंट्री है जैसे रसिया हो गया, यूएसए हो गया, ये अलग-अलग कंट्री से बहुत ज़्यादा चार्ज करती है, बट इसरो बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे ये सैटेलाइट लॉन्च कर रही है। आपको बताना है कि कितने मिलियन इसरो ने कमा लिए हैं। तो यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे 279 मिलियन फॉरेन एक्सचेंज, यानी कि अलग से पैसे हम लोगों को इतने डॉलर मिले हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Yudh Abhyas 2022 is a military exercise which will be held in the state of. Yudh Abhyas कहाँ पे किया जाएगा? मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान या फिर उत्तराखंड। तो ये युद्ध अभ्यास यूएसए और इंडिया के बीच और उत्तराखंड में ही इसका आंसर होना चाहिए, बट I will एक बार मैं श्योर हो लेता हूँ, बिल्कुल सही बात है। यहाँ से देख लीजिए इंडिया और यूएसए जो है ना, उत्तराखंड भी चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करता है और 100 किलोमीटर जो एल ए सी है यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, वहाँ से 100 किलोमीटर की दूरी पे ये युद्ध, युद्ध अभ्यास जो है किया जाएगा। किसके किसके बीच? इंडिया और यूएसए के बीच। आज़ादी सेट न्यूज़ में है, आपको बताना है कि ये कौन सी कंट्री ने इसे लॉन्च किया है, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश या फिर नेपाल। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसरो, यानी कि इंडिया ने ही इसे किया है, जिसे साढ़े सात सौ यानी सेवन फिफ्टी स्कूल गर्ल्स ने तैयार किया था। अनफॉर्चुनेटली, I repeat unfortunately ये जो है मिशन हम लोगों का फ्लॉप हो गया। खैर कोई बात नहीं, बोलते हैं ना वो सफलता असफलता के बाद ही मिलती है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, इंडिया के लड़कियों ने ये काम किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country conducted its largest ever military exercise around Taiwan's coastal area? Taiwan के कोस्टल एरिया पे किसने सबसे बड़ा युद्ध अभ्यास किया है? ताइवान के एक्टिविटी से किसे मिर्ची लगती है? चाइना को मिर्ची लगती है, चाइना ने ही अभ्यास किया होगा, ऑब्वियस सी बात है, यानी कि ऑप्शन बी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हो ये नैन्सी पेलोसी, ये जो है नैन्सी इनका नाम है, इन्होंने ही जो है सारा गड़बड़ किया था। एक्चुअली ये अच्छी बात है, गड़बड़ तो मैं नहीं बोलूँगा इसे। एक्चुअली इनका कहना था कि ताइवान एक डेमोक्रेसी कंट्री है और यूएसए को, यूएसए यानी कि अमेरिका को उसके साथ रिश्ते जो है अच्छे नॉर्मलाइज करने चाहिए। तो इन्होंने जो है विजिट करा, ऑफिशियल हैं ये, अमेरिका इंडिया किसी भी कंट्री के ऑफिशियल यहाँ पे जाते नहीं हैं, तो यहाँ पे ये गई और इन्होंने और चाइना ने कहा था कि अगर ये गई तो ये अटैक कर देंगे मिसाइल से, लेकिन चाइना ने ऐसा कुछ भी नहीं किया और ये वापस भी आई। और इसी को लेकर चाइना ने क्या किया, ताइवान को चारों ओर से घेर कर ये मिसाइल इधर से जो है, देखिए सपोज कर लो चाइना के, चाइना के जो भी नेवी हैं, नेवी सी या कोस्टल वगैरह जो भी यहाँ पे शिप्स वगैरह थी, इन्होंने मिसाइल जो है ताइवान के जस्ट उस तरफ से, यहाँ से मिसाइल ताइवान के ऊपर से गुजरता था और ताइवान के बाद वाले जाकर सी में ये गिरता था। तो ताइवान को बहुत टेंशन में इन्होंने कुछ दिनों तक रखा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which nation has decided to quit the International Space Station after twenty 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 four, यानी कि 2024 के बाद ये स्पेस स्टेशन का पार्ट नहीं रहेंगे। इंटरनेशनल स्पेस की बात की जा रही है, जापान, फ्रांस, यूएसए या रसिया। तो राइट आंसर हो जाएगा डी। रसिया ने कहा कि भैया हम नहीं रहेंगे तुम्हारे साथ, टाटा बाय बाय। रसिया ने बाय बाय कह दिया है। Which country will organise exercise pitch black? Pitch black जो है कौन सी कंट्री ऑर्गेनाइज करने वाली है? मलेशिया, इंडोनेशिया, जापान या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो देखिए इंडियन एयरफोर्स ये पार्टिसिपेट करने वाली है पिच ब्लैक इन ऑस्ट्रेलिया। हम लोग इंडिया वाले जो भी इंडियन एयरफोर्स के लोग हैं वो कहाँ जाएंगे? ऑस्ट्रेलिया जाएंगे और वहाँ पे हम लोग पिच ब्लैक जो है, देखिए पिच ब्लैक एग्जाम में ऐसे भी पूछा जा सकता है कौन सी दो कंट्री जो है यहाँ पे एक्सरसाइज करती है, तो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया, याद रखिएगा इस बात को। चलिए आगे बढ़ते हैं। Pacific Dragon missile defence exercise ये न्यूज़ में था, आपको बस पता, ये बताना है कि इसमें किस कंट्री ने पार्टिसिपेशन नहीं करी थी। इंडिया ने, यूएसए ने, जापान ने या फिर साउथ कोरिया ने। तो I think India यहाँ से देख लेते हैं, sorry South Korea, USA, Japan ने यहाँ पे करा था और बिल्कुल सही इंडिया ने यहाँ पे कहा था कि हम लोग पार्टिसिपेट इसमें नहीं कर पाएंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. चलिए आगे बढ़ते हैं। India won historical gold for the first time ever in which sports at Commonwealth Games? Commonwealth Game में हम लोगों ने सबसे पहली बार जो है गोल्ड मेडल जीता है किस स्पोर्ट्स कैटेगरी में? रोइंग में, फिगर स्केचिंग में, फेंसिंग में या लॉन बॉल में? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कॉमनवेल्थ गेम में हम लोगों ने पहली बार जो है यहाँ से देख सकते हो लॉन बॉल में ये अवार्ड जीता है। सारे लड़कियों को बहुत बहुत बधाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। Fourteenth vice president of India कौन बने? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। वीडियो यहाँ तक अगर आपने देख लिया तो नीचे कमेंट करके बता दीजिए, मैं इसका आंसर नहीं बताने वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Who won India's first ever medal in a high jump? Commonwealth game में हम लोगों ने इससे पहले हाई जंप में कोई मेडल नहीं जीता था। पहला मेडल किसने लाया इंडिया के लिए? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से आप देख पाओगे तेजस्विनी शंकर, जिन्होंने ब्रॉन्ज जीता और ये पहली बार इंडिया के लिए इन्होंने जो है अवार्ड लेकर आए, यानी कि बी आपका क्या होगा, एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। Which country has become the seventh country in the world to launch a mission to the moon? Moon के लिए इन्होंने मिशन लॉन्च किया है, वो सातवीं कंट्री है, इससे पहले छह कंट्री यहाँ पे जा चुकी है। तो सातवीं कंट्री कौन बनेगी? South Korea, Indonesia, North Korea या ब्राजील? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ से देख लीजिए, यूएसए सबसे पहले, यूएसएसआर दूसरी, मतलब दूसरी एक्चुअली ये सेकंड कंट्री थी, third country China, fourth country Japan, फिर ईयू यानी कि यूरोपियन यूनियन, फिर इंडिया यहाँ पे जाने वाली है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इंडिया, ये सब कंट्री पहुँच चुकी है, साउथ कोरिया यहाँ पे पहुँचने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गुस्तावो पेत्रो ये जो है किस कंट्री के बन चुके हैं प्रेसिडेंट? तो यहाँ से आप देख पाओगे राइट आंसर क्या है, यहाँ से देख पाओगे ये जो है कोलंबिया के सबसे लेफ्टिस्ट यानी कि वाम विचारधारा से ये संबंधित हैं और इनको जो है कोलंबिया का प्रेसिडेंट चुन लिया गया है। ये आपका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which Indian politician will receive France highest civilian award? Highest civilian award India के किस पॉलिटिशियन को मिलने वाला है? एस जयशंकर, शशि थरूर, राहुल गांधी, सोनिया गांधी। तो याद रखिएगा इनका नाम है शशि थरूर और इनको जो है इनको फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिलने वाला है। शशि थरूर के बारे में मैं एक वर्ड बता दूं, सुपर कैलिफ्रेजिलिस्टिक एक्सपियालिडोसियस, इसका मतलब क्या होता है नीचे कमेंट करके बताइएगा। ये जो मैंने बोला फिर से एक बार बोल देता हूँ, सुपर कैलिफ्रेजिलिस्टिक एक्सपियालिडोसियस एक ही वर्ड है, बहुत बड़ा ये, बहुत सारे जो है लेटर्स इसमें हैं। नीचे कमेंट करके ये कोई अगर लिख सकता है तो लिख दीजिए और इसका मीनिंग भी बता दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख पाओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडिया की पहली अंडर वाटर मेट्रो कहाँ पे बनने वाली है? चेन्नई में, मुंबई में, कोलकाता या फिर हैदराबाद में? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ना दोस्तों, वो हो जाएगा कोलकाता में। कोलकाता में ही सबसे पहले मेट्रो आई थी, अंडर वाटर मेट्रो भी आपको कोलकाता में ही दिखेगी। यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी कोलकाता। चलिए आगे बढ़ते हैं। Uttar Shakti, Uttar Shakti is in news these days. आपको बताना ये मिलिट्री एक्सरसाइज किसके किसके बीच होता है। एक तो सबसे पहले इंडिया कॉमन है, इंडिया किसके साथ ये एक्सरसाइज करता है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, ज़्यादा टाइम लूंगा नहीं। मलेशिया और इंडिया उत्तर शक्ति जो है ये करने वाली है, याद रखिएगा। और अगर आपको पता हो तो नीचे कमेंट करके बताइए ये कहाँ पे होने वाला है, कौन से स्टेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Which country scientist have prepared artificial embryos? देखिए एम्ब्रोज जो है किस आर्टिफिशियल जो है किस कंट्री ने तैयार किया है?
यूएसए, रसिया, इजराइल या फिर चाइना ने। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इजराइल ने ये अचीवमेंट हासिल कर ली है, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। युंग वोंग फाइव ये न्यूज़ में है, आपको बताना है कि ये क्या है। चाइना का स्पाई शिप है, चाइना का मिलिट्री बेस है ताइवान के नज़दीक, या फिर जापान का नया एयरक्राफ्ट कैरियर है, ताइवान का पहला न्यूक्लियर सबमरीन है। तो देखिए यहाँ से आप इसको देख पाओगे चाइना की पहली जो रिसर्च शिप है, एक्चुअली ये क्या है, हम्बनटोटा पोर्ट पे आई थी और ये स्पाई शिप है। ये क्या है, स्पाई शिप है। दूसरे के डाटा को चोरी करना इसका काम है, ये इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, विलियम रूटो न्यूज़ में है, आपको बताना है कि ये किस कंट्री के प्रेसिडेंट बनने वाले हैं, Zimbabwe, Kenya, South Africa, Ethiopia. तो यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे, विलियम जो है पांचवी बार बनने वाले हैं रूटो, ये कहाँ के, केनिया के प्रेसिडेंट बनने वाले हैं। इनकी फोटो भी यहाँ से आप देख सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। वोस्तोक 2022 मिलिट्री एक्सरसाइज न्यूज में है, आपको बताना है कि ये किस कंट्री में होने वाला है, बेलारूस, यूक्रेन, रसिया या फिर चाइना। तो इसका राइट आंसर यहाँ से आप देख पाओगे ये होगा रसिया में। इंडिया चाइना भी इसमें पार्टिसिपेट करेगी, पाक यानी कि पाकिस्तान भी जाएगी, बट सॉरी ये जो है इंडिया के टूर पे आएगी, एक्चुअली ये रसिया कराता है सारे कामों को, लेकिन हम लोगों के ही जो नेवी है वो इसमें इन्वॉल्व नहीं होगी, क्योंकि चाइना सॉरी ये जो आपका जापान है उसके साथ हम लोगों के रिश्ते बहुत अच्छे हैं और रसिया का जापान के साथ जो है वाटर जो आइलैंड है वहाँ पे डिस्प्यूट है, जिसके कारण हम लोग नेवी वाले को पार्टिसिपेट नहीं कराएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। India has gifted Dornier maritime aircraft किस नेबरिंग कंट्री को हम लोगों ने कहा ले लो भैया, यही एक कंट्री है जिसे हम लोग दे सकते हैं। एक्चुअली बांग्लादेश के साथ भी रिलेशन हम लोग बहुत एंजॉय करते हैं अच्छे से। तो राइट आंसर फिलहाल हो जाएगा श्रीलंका। यहाँ से आप इसकी फोटो भी देख पाओगे, इंडिया ने ये ओवर कर दिया है। What is the name of 3.5 kilometre long frigate train, ये कहाँ पे टेस्ट किया गया है? Bharat frigate, super Vasuki, frigate knight या अ ट्रेन इसका नाम है। तो यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इसका नाम क्या है, सुपर वासुकी, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके सामने ये रहा। अगस्त 2022 यानी कि 24 अगस्त 2022 को कौन सी कंट्री सेलिब्रेट करने वाली है अपना इंडिपेंडेंस डे, जिसमें बहुत सारा जियोपॉलिटिकल प्रेशर भी है इस कंट्री के ऊपर। ये राइट आंसर यूक्रेन ही होना चाहिए। यूक्रेन के ऊपर जो है अभी क्या हो रहा है, वॉर हो रहा है यहाँ पे, रसिया जो है इन्वेजन कर चुका है यहाँ पे। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका यूक्रेन। चलिए आगे बढ़ते हैं। ई ए एम यानी कि external affair minister S Jaishankar, जिन्होंने महात्मा गांधी की स्टैचू यानी बस्ट को स्टैचू बोलते हैं, ऐसा समझ लो, पुतला भी बोलते हैं, ये साउथ अफ्रीकन जो साउथ अमेरिकन कंट्री है, ये कहाँ पे इन्होंने जो है अनवील किया है? कोलंबिया, ब्राज़ील, पेरू या ये जो है प्राग में ये किया हुआ है। तो यहाँ से आंसर देख पाओगे ये जो है ऑप्शन डी, यानी कि ये कहाँ पे किया गया है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी के साथ आपको जाना था। फिलहाल हम लोग जाएंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
Which of the following nations does not shares border with Argentina? Argentina के साथ कौन बॉर्डर शेयर नहीं करता है? तो यहाँ से आप अगर देखोगे तो आपको इमेज में जो है क्लियरली पता चल जाएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेरू। क्या हो जाएगा right answer? Peru. Option D के साथ आपको जाना था। फिलहाल चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। India's foreign minister visited three South American countries recently. किस थ्री साउथ अमेरिकन कंट्री को एस जयशंकर ने विजिट किया था? तो देखिए ब्राजील, पैराग्वे और अर्जेंटीना। और यहाँ से आप जो है एस जयशंकर की फोटो भी देख पाओगे। Motto of INS Vikrant, INS Vikrant का मोटो क्या है यहाँ से देख पाइए, जायमा सेम युद्धि समर्थम, यानी कि I defeat those who fight against me, यानी कि जो मेरे साथ लड़ेगा मैं उसे हरा दूंगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option A. चलिए आगे बढ़ते हैं। जीडीपी नंबर्स ये हाल में ही रिसेंटली रिलीज किया गया है, किसके द्वारा? वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, एनएसओ। तो यहाँ से आप आंसर देख पाओगे इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ है वो बढ़ चुकी है और इसे जो है यहाँ से देख पाओगे आप एनएसओ, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेशनल स्टैटिक ऑर्गेनाइजेशन ने ये रिलीज किया है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। To fight climate change Germany has announced aid of how much to India. देखिए जर्मनी, अब सोचो कि इतने इतने रुपए इंडिया को दे रहा है फ्री में। देखिए इसका रीज़न है, जर्मनी की बहुत सारी कंपनीज है जो कि आगे इन फ्यूचर देखना जो एयर से बहुत सारे जो है इंस्ट्रूमेंट चलने वाले हैं, बहुत सारे मशीन्स एयर से चलेंगे, वाटर से चलेंगे, सोलर, सोलर जो है उसके द्वारा चलाए जाएंगे। तो जर्मनी अपनी कंपनीज़ को यहाँ पे इंडिया में उतारेगी बाद में, इसके लिए ये पिच तैयार कर रही है, मार्केट तैयार कर रही है। तो कितने मिलियन यूरोज़ की ये मदद करने वाले हैं इंडियंस को? तो 1.2 बिलियन जो है इंडिया को दिया जाएगा, ताकि हम लोग जो है कोल वगैरह कम यूज़ करें और सोलर यानी कि जो नेचुरल रिसोर्सेस है उस पर की ओर लौटें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ से आप देख पाओगे ऑप्शन ए, यानी कि A is the right answer, 11.2 billion euros. चलिए आगे बढ़ते हैं। मिखाइल गोर्बाचोव, ये न्यूज़ में है, आपको बताना है कि ये कौन से लीडर थे, लास्ट लीडर थे किस कंट्री के? युगोस्लावाकिया, यूएसएसआर, नाजी जर्मनी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यूएसएसआर। इसके बाद जो है यूएसएसआर बढ़ चुका था, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो, 91 ईयर्स के थे और इनकी डेथ हो चुकी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। India is sending its defence minister for the first time ever to which country? India के डिफेंस मिनिस्टर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह कौन से कंट्री जाने वाले हैं? South Korea, Mongolia, Saudi Arabia या फिर नॉर्थ कोरिया? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ये हो जाएगा मंगोलिया। हम लोग पहली बार यहाँ पे जाने वाले हैं। फिफ्टींथ सितंबर को हर साल इंडिया में सेलिब्रेट किया जाता है टीचर्स डे। ये आंसर आपको पता होगा, नीचे कमेंट करना है आपको। लेकिन मैं पूछूंगा इंटरनेशनल टीचर्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, क्वेश्चन ऑफ the day में नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ISRO partnered with which two countries for the space technology cooperation. ISRO जो है दो कंट्री के साथ स्पेस टेक्नोलॉजी शेयर करने वाला है। कौन कौन सी वो कंट्री है? तो यहाँ से आप इसका आंसर देख पाओगे। हम लोग जो नीदरलैंड है, नीदरलैंड और ऑस्ट्रेलिया जो है यूएसए के साथ कोऑपरेट करेगा। सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country has banned advance tech firms from building China's factories for ten years? तो वो कौन सी कंट्री है? तो यहाँ से आप देख पाओगे यूएस ने कहा कि भैया चलो टाटा बाय बाय हो गया आपका, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसी के साथ 50 क्वेश्चंस हो चुके हैं। अगर इसकी पार्ट थर्ड आपको चाहिए तो नीचे कमेंट करके पार्ट थर्ड जरूर लिख दें। जाते जाते आपको बता दूं, इंडिया के सारे नेबरिंग स्टेट, यानी कि एक्चुअली कंट्री नहीं स्टेट ही बोला जाता है, फिर भी मैं आपके लिए कंट्री ही बोलूँगा। पाकिस्तान के प्रेसिडेंट का नाम बता देना है, श्रीलंका के प्रेसिडेंट का नाम बता देना है, बांग्लादेश के प्रेसिडेंट, चाइना के, भूटान के, इसी तरह से इंडिया के जितने भी बॉर्डर शेयरिंग वाले कंट्री हैं सारे कंट्री के प्रेसिडेंट का नाम बता दीजिए। जो भी कमेंट करेंगे उन जिन्होंने आंसर दे दिया होगा उनके कमेंट को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और उनको रिप्लाई में thank you ज़रूर बोल दीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में एक क्वेश्चन तो यहाँ से बनेगा ही बनेगा। तो चलिए आज की करंट अफेयर्स को स्टार्ट करते हैं। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, Which country plans to limit the amount of foreign currency held by individual? यानी कि अगर आपके पास जो सरकार ने तय किया है उससे ज़्यादा अगर फॉरेन करेंसी पाई गई आपके पास तो आपको यहाँ पे सज़ा मिल सकती है। उस कंट्री का नाम बताना है, पाकिस्तान, यूक्रेन, नेपाल या श्रीलंका। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा श्रीलंका। श्रीलंका ने अपने यहाँ जो आ, उनके यहाँ मंदी आई है, जो भी प्रॉब्लम आया है, क्राइसिस आया हुआ है, उससे निपटने के लिए ऐसा कदम उठाया कि यहाँ पे आप दस हज़ार से ज़्यादा का जो अमेरिकी डॉलर है वो रख, सॉरी पंद्रह हज़ार से ज़्यादा लिमिट जो है, एक्चुअली दस हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच में आप जो है पैसे रख सकते हो। अदरवाइज इससे ज़्यादा अगर आपके पास मिले तो आपको सज़ा भी यहाँ पे हो सकती है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एंथनी अल्बानीस ये नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं किस कंट्री के? तो देखिए इस कंट्री के साथ हम लोगों का बहुत ही अच्छा रिश्ता है जिसका नाम है ऑस्ट्रेलिया। आपको पता होना चाहिए कि क्वाड में भी ऑस्ट्रेलिया है। अब क्वाड कंट्री किसे बोलते हैं? चार इंपॉर्टेंट कंट्रीज एक साथ मिलकर चाइना को काउंटर करने वाली है। क्वाड में आपको मिलेगा इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएसए। तो ये चार कंट्री मिलकर जो है चाइना के ऊपर जो है उसे कसन, नकेल कसने की बात ये चार कंट्री करती है। और यहाँ से आप देख सकते हो ये मॉरिसन पहले यहाँ के पीएम थे और यहाँ पे जो एल्बनीस हैं ये नए बने हुए हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। Recently, US has decided to put which country's nation on a moon in the coming year? यहाँ से आप इसके आंसर्स देख सकते हो, जापान, इंडिया, साउथ कोरिया या फिर यूके। आपको उस कंट्री का नाम बताना है जो कि इस कंट्री के नेशंस को जो है मून पे ले जाने वाला है। तो देखिए इसका राइट आंसर जापान होना चाहिए, फिर भी मैं देख लूँगा। जी हाँ, यहाँ से आप पढ़ सकते हो Japan and US to cooperate on future moon landing by Chinese astronaut, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए जापान। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, IIT JEE to go global and be open to schools from dash nation, यानी कि आईआईटी आपको कितने नए नए स्कूलों में एक्चुअली जो है आईआईटी जो, जो है अलग-अलग आपको जो है देशों में खुलता हुआ दिखेगा। आपको बताना है कि कुल कितनी आईआईटीज खुलेगी, 10, 15, 25 या 3। तो देखिए इसका राइट आंसर 25 होगा। 25 आईआईटीज अलग-अलग कंट्री में खुलेगी। यहाँ से आप आर्टिकल भी दे सकते हो। IIT JEE to go global, यानी कि अब ये पूरे वर्ल्ड में भी आपको देखने को मिलेगा। यूएस यानी कि अमेरिका में भी और वियतनाम में भी आपको देखने को मिल जाएगा। यानी कि ये हमारे जो आईआईटी की प्रेस्टीज है, यानी कि इसका जो करिश्मा है, ये अब अलग-अलग देशों में भी देखने को मिलेगा आपको। आगे बढ़ते हैं। Which is the venue of seventy fifth edition of World Health Assembly. World Health Assembly के जो, जो पचहत्तरवीं एडिशन है ये कहाँ होगा? रोम में, पेरिस में, जिनेवा में या फिर न्यूयॉर्क में? तो यहाँ से आप इसकी आर्टिकल से आंसर देख सकते हो, ऑप्शन नंबर सी। और ये देखिए ये जो होगा ये पचहत्तरवां सम्मेलन होगा वो होगा जिनेवा में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। यहाँ से देख सकते हो आप कुछ हेड ऑफ जो स्टेट हैं यानी कि कंट्री के हेड आपको दिख रहे होंगे। यहाँ से जापान के पीएम को भी देख सकते हो आप, यहाँ से यूएसए के प्रेसिडेंट को और यहाँ से मोदी जी यानी कि हमारे देश के प्रधानमंत्री को। Recently how many countries join the Indo Pacific Economics Framework for Prosperity. तो यहाँ से अगर आप काउंट कर लोगे ना तो आपको आंसर पता चल जाएगा। यहाँ से देख लीजिए, अगर आप काउंट करते हो वन बाय वन तो राइट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ से देख लीजिए कौन आईपीई का मेंबर है और कौन सीपीटीपीपी का है, कौन आरसीईपी का है। तो इस तरह से आप यहाँ से आंसर देख पाओगे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फिलहाल, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 13। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, India signed investment initiative agreement with which country. किस कंट्री के साथ जो है इंडिया ने इन्वेस्टमेंट इंक्री जो इंसेंटिव है ये साइन किया है, जापान के साथ, यूएस के साथ, रसिया के साथ या फिर फ्रांस के साथ। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से आप देख पाओगे इंडिया और यूएस ने दोनों ने मिलकर जो है इस एग्रीमेंट पे साइन किया है, जो कि आने वाले टाइम में जो है बहुत सारा इन्वेस्टमेंट इंडिया में भी आएगा और यहाँ की कुछ कंपनियों जो है यूएसए में भी अपना जो ब्रांच है वो खोल पाएगी। आगे बढ़े हैं, Which of the following countries banned the use of dollar for local trade, यानी कि आप यहाँ पे लोकल ट्रेड के लिए डॉलर का यूज नहीं कर सकते, वो बैन कर दिया गया है। म्यांमार में, इंडोनेशिया में, जर्मनी में या फिर डेनमार्क में। तो देखिए ये म्यांमार में ही होना चाहिए बिल्कुल। म्यांमार में मिलिट्री कू हो चुका है। कू यानी कि ये वर्ड शायद एग्जाम में भी पूछ दिया जाए, कूक मत पढ़ना, इसे कू बोला जाता है। कू का मतलब होता है सैन, जो तख्ता पलट होता है। तख्ता पलट का मतलब वहाँ पे कोई डेमोक्रेसी के द्वारा जो यानी डेमोक्रेटिक जो है रूल चल रहा था उसे हटाकर अब जो है आर्मी पावर में आ जाए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए।
World Directory of Modern Military Aircraft that has released the World Air Power Ranking of 2022। तो आपको बताना है इसमें इंडिया की रैंकिंग क्या थी। तो यहाँ से आप देख लीजिए, पहले पोजीशन को यूएसए, दूसरे पोजीशन को भी यूएसए, लेकिन दोनों पोजीशन यूएसए का है तो इसे आप वन ही कंसीडर करोगे। दूसरे नंबर पे रसिया है, फिर तीसरे नंबर पे आपको फिर से अमेरिका दिखेगा और चौथे नंबर पे आप एक्चुअली ये जो है तीसरा नंबर जो है इंडिया का दिखेगा यहाँ पे। तो इस तरह से आप समझ सकते हो चीज़ों को। यहाँ पे पहले नंबर पे अमेरिका, फिर दूसरे नंबर पे भी अमेरिका, यानी कि अमेरिका जो है तीन पोजीशन चार पोजीशन को खुद होल्ड करता है। उसके बाद इंडिया, यानी कि हम लोग थर्ड पोजीशन पे हैं यूएसए एंड रसिया के बाद। हमारी रैंक क्या है, थर्ड है। आगे बढ़ते हैं। In which state the PM Modi has inaugurated the world first nano urea liquid plant. Nano urea liquid plant जो है वर्ल्ड में पहली बार ये खुलने वाला है। कहाँ पे ये खुलेगा आपको ये बताना है, राजस्थान, केरला, महाराष्ट्र या फिर गुजरात में। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से देख सकते हो ऑप्शन डी, यानी कि ये गुजरात में खुलने वाला है। गुजरात में पहले पूरे वर्ल्ड में, I repeat ये पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ इसे जो है भी वी आई लगा लेना, पेन पेपर पर लिख लेना आप इसे। आगे बढ़ते हैं। Which country has recently signed a free trade agreement with Israel, यानी कि इजराइल के साथ किसने जो है एफ टी ए जो है साइन कर लिया है, इंडिया ने, यूएई ने, चाइना ने या फिर सऊदी अरेबिया ने। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से देख लीजिए, यूएई और इसराइल ने मिलकर इस इस डील को क्लोज कर लिया है, यानी कि क्रैक कर लिया है। आगे बढ़ते हैं। इंडियन पीरियड मूवी सम्राट पृथ्वीराज किस किस कंट्री पे जो है इसे बैन का जो है दंश झेलना पड़ा था। तो यहाँ से आप आंसर देख पाओगे, अक्षय कुमार की जो सम्राट पृथ्वीराज थी जिसे कुवैत और ओमान में, यानी कि कुवैत और ओमान, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। यहाँ पे इस फिल्म को बैन कर दिया गया था और बोला गया था कि यहाँ पे जो इस्लाम एक्चुअली जो इन्वेडर थे उनकी छवि को खराब किया गया है। आगे बढ़ते हैं। India and dash have signed a vision statement with the aim of further deepening the long standing defence cooperation between both nations, यानी कि किस दो अलग अलग देशों ने इसको साइन किया है, इंडोनेशिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया या फिर इसराइल। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, इंडिया और इसराइल। देखिए डिफेंस कॉपरेशन में बहुत आगे है। मैं आपको एक छोटा सा वाक्य सुना देता हूँ। जब कारगिल वार हो रहा था या फिर 1962 में चाइना वार, सबसे पहली बार 1962 में जब चाइना वार हो रहा था ना, हमारे पास हथियार की कमी हो गई थी और हम लोग इसराइल के साथ वहाँ पे ऑफिशियली हम लोगों का रिलेशन नहीं था, हम लोग फ़िलिस्तीन को ज़्यादा आगे बढ़ाते थे। 1962 में इसराइल ने हम लोगों को बहुत हथियार दिया, जिसके कारण हम चाइना के सामने डटकर मुकाबला भी कर पाए, अदरवाइज़ हमारी तो हालत पतली हो गई थी। तो इसराइल हम लोगों के साथ उस समय से जुड़ा हुआ है, इस बात को याद रखिएगा।
Which country has launch the global initiative lifestyle for environment movement? तो ये मोदी जी के द्वारा आह्वान किया गया था कि इंडियन जो है ना अपने डेली रूटीन में इस तरह से चीज़ों को करें, उससे इन्वायरमेंट को कम से कम लॉस करना पड़े। यहाँ से आप जो है मोदी जी की फ़ोटो भी देख सकते हो और मन की बात में उन्होंने ये सारी बातें की थी, जो कि आपको रेडियो पे आने वाला एक कार्यक्रम है, संडे को आता है। आगे बढ़ते हैं। Recently which country launch the world first A I power drone carrier? देखिए ये ड्रोन कैरियर है और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा चलेगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐसा समझ लो आप जैसे आपका कंप्यूटर है या फिर लैपटॉप है, जहाँ से आप पासवर्ड से उसे ओपन करते हो, या फिर आपकी वॉच है या फिर आपका मोबाइल है, फिंगरप्रिंट के द्वारा आप उसे खोलते हो, या फिर आपके रेटिना को वो पढ़कर ओपन हो जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? यहाँ से आप देख सकते हो ये जो है चाइना, I repeat, ये क्या है चाइना, चाइना ने जो है इसे ऐसा किया है। चाइना के द्वारा जो है पहली बार वर्ल्ड की फर्स्ट आई ये जो है ड्रोन कैरियर शुरुआत की गई है यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं। Which countries asteroid probe found 23 amino acid in sample brought back to earth? Earth पे आने वाली है ये, कहाँ से आई हुई है? जापान से, चाइना से, यूएसए से या फिर रसिया से? तो ये जापान, बिल्कुल जी हाँ, यहाँ से देख लो, जापान के द्वारा ये 23 एमिनो एसिड्स के सैंपल लाए गए हैं। आगे बढ़ते हैं। What is India's rank on environment performance index 2022? India की इन्वायरमेंटल जो परफॉर्मेंस है वो क्या रहने वाली है, एक्चुअली क्या रही थी? तो यहाँ से देख लीजिए, ये बहुत शर्म की बात है कि हम लोगों की रैंकिंग सबसे ख़राब रही थी। 180 में सबसे नीचे पे हम लोग थे, यानी कि सबसे लास्ट पोजीशन हम लोगों की आई थी। That is very ashamed for as a nation. हम लोगों को काम करना है और यहाँ पे जितने भी इलेक्ट्रॉनिक कचरा हो या फिर ई कचरा हो या किसी तरह का भी कचरा हो, उसे हम लोगों को निजात पाना होगा। हम लोगों को इको फ्रेंडली बन जो प्रोडक्ट्स हैं उसे यूज़ करना होगा। आगे बढ़ते हैं। Which country hosted the multinational peace keeping exercise Ek Khan quest 2022? ये किस कंट्री के द्वारा किया गया था? तो देखिए कजाकिस्तान, मंगोलिया, पाकिस्तान या इसराइल के द्वारा। तो ये मंगोलिया होना चाहिए। जी हाँ, Mongolia is the right answer. किसके साथ आपको जाना था? ऑप्शन नंबर बी के साथ आपको जाना था, मंगोलिया इसका राइट आंसर होगा। जहाँ पे देखिए एक्चुअली जो यूएन की पीस कीपिंग एक्सरसाइज है ना, ये देश पूरे विश्व में जो है शांति स्थापित करना चाहती है। सपोज कर लो अभी इंडिया पे किसी गुंडे का राज हो जाए, तो ऐसे में यूएन क्या करेगा, पीस कीपिंग फोर्स करेगा और यहाँ से जो है इनको मार भगाएगा। ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है, बट एज्यूम कर लो आप। Iran recently signed a mega 20 year strategic partnership with which country? Iran ने जो है 20 ईयर स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करी है किस कंट्री के साथ? इंडिया के साथ, चाइना, वेनेजुएला या फिर इसराइल के साथ? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा, sanction hit Iran, Venezuela signs 20 year. देखिए दोनों एक ही एक ही गली के गुजरे हुए हैं, एक्चुअली दोनों एक ही तरह से घायल हुए हैं, ईरा, ईरान भी और वेनेजुएला भी। तो दोनों ने हाथ मिला लिया और बोला कि हम लोग 20 साल तक, ये बहुत बड़ी बात होती है 20 साल, तो दोनों ने मिलकर क्या किया है, टाई अप कर लिया है कि हम लोग बिजनेस करेंगे, एक दूसरे की हेल्प करेंगे। आगे बढ़ते हैं। Recently government launched Agnipath scheme, आपको बताना है ये किससे रिलेटेड है, इसरो से, आर्म फोर्स से, या फिर माइनिंग सेक्टर से, या फिर फॉरेन सर्विस से। इतना इजी क्वेश्चन है कि इतने ट्रेन जले थे इस पे ना कि क्या ही कहा जा सकता है। नीचे कमेंट करके इसका आंसर आप लोग बताइएगा तो मुझे भी पता चले वीडियो आपने एटलीस्ट यहाँ तक देख ली है। आगे बढ़ते हैं। Which is the first country in the world to require that a warning to be printed on every cigarette. देखिए आप सिगरेट अगर नहीं पीते हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो पीते हैं पहले देखना उनके डब्बे के ऊपर में एक वार्निंग लिखा होता था, कैंसर हो सकता है वगैरह वगैरह। लेकिन कनाडा ऐसा कंट्री है जो कि अब ना हर सिगरेट के ऊपर में ये चीज़ें करने वाला है, वार्निंग देने वाला है। यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा, कनाडा ऐसा करने वाला है कि वो हर सिगरेट के ऊपर जो है प्रिंट करेगा। आगे बढ़ते हैं। According to the latest S R S India's life expectancy is now, यानी कि इंडिया में जो लोग हैं ना कितने साल तक जिंदा रहते हैं, तो ये थोड़ी सी बढ़ी है और 69.7 ईयर्स हो चुका है। अभी भी जापान बहुत आगे है हम लोगों से। राइट आंसर फिलहाल बी नंबर होगा, यहाँ से देख सकते हो 69.7। India removed ban on which company recently, India ने किस कंपनी के ऊपर से बैन को हटा दिया है, वीज़ा, पेपल, मास्टर कार्ड या फिर नन ऑफ these. तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मास्टर कार्ड, जिसके ऊपर से हम लोगों ने जो है क्या किया है, इसके ऊपर जो है जो भी बैन लगे हुए थे उसे हटा दिया है। यहाँ से आप मास्टर कार्ड की फोटो भी देख सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country has proposed a futuristic plan to launch a solar power plant in space. Space में ये जो है सोलर पावर प्लांट लगाने वाली है, किसका फ्यूचरिस्टिक प्लान है? तो देखिए चाइना ये करने वाला होगा, मुझे तो 100% भरोसा है, क्योंकि चाइना स्पेस में ना अपने ताकत को बहुत बढ़ा रहा है। आगे दिनों में देखना आप स्पेस से ही जो है लड़ाइयाँ लड़ी जाएगी। तो यहाँ से देख लेते हैं फिलहाल इसका आंसर, ये देख लो चाइना। मैंने कहा था ना चाइना बहुत आगे बढ़ रहा है स्पेस में, हम लोगों को भी बहुत आगे बढ़ना होगा यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं। Which country has recently the most detailed geological map of the moon so far? जो, जो जियोलॉजिकल मैप है मून का किसके पास है? I think ये भी चाइना ही होना चाहिए, देख लेता हूँ, बिल्कुल यहाँ से देख लीजिए, देख लीजिए China releases world most detail map of moon. मैंने कहा था ना स्पेस में सबसे ज़्यादा काम जो है अभी चाइना ही कर रहा है। आगे बढ़ते हैं। Which South Asian country had to declare a holiday because of lack of fuel? इस कंट्री में क्या हुआ था, इस कंट्री में जो है फ्यूल की कमी आ गई है, जिसके कारण इन्होंने क्या कर दिया, हॉलीडे डिक्लेयर कर दिया है। कौन सा वो कंट्री है, श्रीलंका, नेपाल, पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा पाकिस्तान। एक्चुअली पाकिस्तान ने भी ये काम किया है, श्रीलंका ने भी ये काम किया है, याद रखिएगा इस बात को। लेकिन अगर सबसे ज़्यादा पूछा जाए तो पाकिस्तान जो है बहुत दिनों से जो है दो हॉलीडेज रखता है, सैटरडे को भी और संडे को भी। इंडिया में आपको सिर्फ संडे को छुट्टी मिलेगी, तो राइट आंसर पाकिस्तान हो जाएगा। For the first time ever India has declared to import seventy thousand tons of urea from which country. पहली बार हम लोग जो है इतने मात्रा में सैंतालीस हज़ार टन बहुत होते हैं, इतना जो यूरिया है हम लोग किस कंट्री से मंगाने वाले हैं, यूएसए के से, इजराइल से, चाइना से या फिर यूक्रेन से। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा अमेरिका, यूएसए। यहाँ से देख लो आप, जी हाँ ये देख लीजिए, हम लोग यूएसए जो है ये मंगाने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं। The largest chemical map of the entire Milky Way was recently made by, किसने बनाया था ये? नासा ने, इसरो ने या फिर यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने या फिर चाइनीज स्पेस एजेंसी ने। तो यहाँ से इसका आंसर देख लो आप, ये जो है मिल्की वे ये नासा के द्वारा रिप्रेजेंट किया गया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फाइव जी स्पेक्ट्रम का जो ऑक्शन होता है कितने सालों के लिए होता है? पाँच सालों के लिए, दो सौ सालों के लिए, बीस साल के लिए या निन्यानवे साल के लिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा फाइव जी स्पेक्ट्रम जो होगा वो बीस साल के लिए अलॉट किए जाएँगे प्राइवेट कंपनीज को। एयरटेल, जियो, आइडिया, वोडाफोन ये सब मिलकर जो है अभी फाइव जी इंडिया में लॉन्च करने वाले हैं। कई मेट्रो टाउन में ये लॉन्च भी हो चुका है। Joint border cooperation event in 2023 is in news the day. आपको बताना है कि ये किस ग्रुप के द्वारा जो है इसे प्रपोज किया गया है। तो देखिए ये एससीओ के द्वारा ही किया जाना चाहिए। मैं एक बार फिर से चेक कर लेता हूँ एक्चुअली, यहाँ से आप देख सकते हो, जी हाँ, ये इंडिया ने जो है चाइना के इनिशिएटिव को प्रपोज किया है और ये शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया गया है। नीचे कमेंट करके बताइएगा शंघाई ऑर्गेनाइजेशन कॉपरेशन का जो है वो हेडक्वार्टर कहाँ पे है, नीचे कमेंट करके बताइएगा आप लोग। यहाँ से देख लीजिए, what is the rank of India in the latest world competency index 2022। तो इंडिया की जो है कॉम्पिटेंसी में कितनी रैंक थी, हम लोगों ने सिक्स प्लेस का जंप भी लगाया था, आपको बताना है कि हम लोग कहाँ पहुँच गए हैं। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 37। हम लोग कहाँ पहुँच गए हैं, 37 पे। Dash has been reorganised as a country of the year. Europe का जो वाईवा टेक हुआ था यहाँ पे किस कंट्री को जो है कंट्री ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है जिसने बहुत ही झामफाड़ काम किया है, चाइना, यूएसए, जापान या फिर इंडिया। तो राइट आंसर होगा, यहाँ पे आपको इंडियन होने का प्राउड फील होना होगा, इंडिया को जो है कंट्री ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला हुआ है यहाँ पे। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं और ये जो है बातें अश्विनी वैष्णव जो कि हमारे IT मिनिस्टर भी हैं और रेलवे मिनिस्टर भी, इन्होंने ये बातें शेयर करी थी। आगे बढ़ते हैं। Recently government in which country had lost majority in parliament. Parliament में किस कंट्री ने अभी हाल में ही अपना मेजोरिटी है लॉस कर दिया है? तो देखिए ये काम इसराइल में भी हुआ था, ये काम पाकिस्तान में भी हुआ था, लेकिन फिलहाल जो है राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन देखकर आप जान जाओ कि ये इसराइल है। और इसराइल में यहाँ से देख सकते हो आप, एक्चुअली नहीं है कोई बात नहीं, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसराइल। आगे बढ़ते हैं। What is the capital of Estonia? Estonia की जो कैपिटल है वो क्या है, यहाँ से देख लीजिए, ऑप्शन ए ही इसका राइट आंसर, बिल्कुल यहाँ से देख लो, यहाँ से आपको दिख रहा होगा और यहाँ से ऑप्शन देख लो, यहाँ से राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। एक्चुअली ये कंट्री जो है ना बहुत हाईलाइटेड था, तो हो सकता है कि इसकी कैपिटल को भी एग्जाम में पूछा जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। O N G C Videsh limited recently discovered oil in a drill well. देखिए आपको ये बताना है, ओ एन जी सी ना ये सिर्फ इंडियन कंपनी ने, एक्चुअली ये इंडियन कंपनी है, बट अलग-अलग कंट्री में जाकर ये तेल वगैरह का भी जो है पता करती है और वहाँ पे बिजनेस भी करती है। तो आपको बताना है कि ये कहाँ किया गया है, जापान में, फिलीपींस, कोलंबिया या फिर ब्राज़ील में। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा Colombia, option C right answer होना चाहिए। एक बार मैं फिर से चेकआउट कर लेता हूँ, ये देख लो, बिल्कुल कोलंबिया इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। Recently which country defaulted on a foreign debt for the first time since 1918। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा रसिया। रसिया ने जो भी बॉन्ड खरीदा था, कहा कि हम इसके पैसे नहीं दे पाएंगे क्योंकि इनके ऊपर इतना सैंक्शन लगा दिया गया। सपोज कर लो कि कोई यूट्यूबर है, रसिया का यूट्यूबर है, उसको अब जो है मोनेटाइजेशन से पैसे मिलने बंद हो गए हैं। अगर कोई टोटली जो है यूट्यूब पे डिपेंडेंट था तो उसकी तो बैंड बच गई। आगे बढ़ते हैं। Which Indian organization carried out the maiden flight test for autonomous flying wing technology demonstration? तो ये डीआरडीओ होना चाहिए। डीआरडीओ का फुल फॉर्म आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए, और डीआरडीओ के चीफ कौन है अभी नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। P S L V C fifty three mission, ये जो है इसरो के द्वारा जो है तीन सैटेलाइट लॉन्च किया गया है। किस कंट्री के सैटेलाइट को हम लोगों ने लॉन्च किया है? याद रखिएगा इसरो सिर्फ इंडिया के ही मिसाइल को नहीं और भी कंट्रीज के मिसाइल को कम रेट पे जो है हम अंतरिक्ष में पहुंचाता है, जिस कारण इसरो की एक्स्ट्रा कमाई भी होती है। तो इसका राइट आंसर सिंगापुर होना चाहिए, मैं देख लेता हूँ एक बार। जी हाँ बिल्कुल, Singapore is the right answer. Singapore के तीन सैटेलाइट को हम लोगों ने स्पेस में पहुंचाया। जी हाँ, सी इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। What is hermit? ये जो है न्यूज़ में था हाल में, तो ये क्या था? तो देखिए आप लोगों को पता ही होगा, एक स्पाईवेयर जो कि पेगासस के नाम से आप लोगों ने सुना होगा। राहुल गांधी के भी फ़ोन टैप कराए गए थे। अभी मैंने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव का भी नाम लिया था, उनके भी फ़ोन को टैप कराया गया था। और पाकिस्तान में इमरान खान के फ़ोन की भी स्पाइंग की गई थी। स्पाइंग का मतलब होता है जानकारी लेना, इमरान खान किससे बात कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, और हज़ारों तरह के कितने एसएमएस आ रहे हैं उनको, ट्विटर पे कौन मैसेज कर रहा है, ईच एंड एवरीथिंग स्पाईवेयर के द्वारा जानकारी ली गई थी। तो फिलहाल हर्मिट भी क्या है, एक स्पाईवेयर है। आगे बढ़ते हैं।
Next question, Yair Lapid become the new president, देखिए सॉरी प्राइम मिनिस्टर किस कंट्री के? देखिए इनको जो है कुछ दिनों के लिए बनाया गया था क्योंकि इसराइल में ना बहुमत किसी को नहीं मिला है, मेजोरिटी किसी को नहीं मिली, जिसके कारण बार बार वहाँ पे सरकार कोलैप्स हो रही है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Israel, B is the right answer. यहाँ से आप फोटो भी देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, recently which country has offer to set up a M R O in India. देखिए एक्चुअली ये एम आर ओ क्या है, मेंटेनेंस एंड रिपेयरिंग सर्विस जो है ये देने वाली है। देखिए फ्रांस ये करने वाला है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। एक्चुअली फ्रांस से जो भी हम लोग डिफेंस इक्विपमेंट मंगा रहे हैं उसे रख रखाव की भी ज़रूरत आएगी, उसे जो है अपडेट करने की भी बात आएगी। तो फ्रांस ने कहा कि आपको इतनी परेशानी जो है उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम आपके कंट्री में ही एक एम आर ओ जो है इस्टेब्लिश कर देंगे, वहाँ से आपकी मेंटेनेंस होते रहेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। Derecho is in a news these days, ये क्या है आपको बताना है। तो देखिए ये एक ऐसा स्ट्रॉम आया था ना, आप देखकर हैरान रह जाओगे कि पूरा आसमान ही ग्रीन हो गया था। यहाँ से आप फोटो देख लो, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसे याद रख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। Famous conflation of the two seas speech जो है किसके द्वारा दी गई थी 2007 में। तो देखिए इनकी डेथ हो गई है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है और आपको पता ही होगा मनमोहन सिंह अभी भी जिंदा है, मोदी जी भी जिंदा है, बराक ओबामा भी जिंदा है। शिंजो आबे जो कि जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं वो अब हमारे बीच नहीं रहे हैं, उन्होंने ये बात कही थी। और क्वाड की भी जो है नींव इन्होंने ही रखी थी, इनके माइंड में ही सबसे पहले आइडिया आया था कि क्वाड को विकसित किया जा सकता है। In financial year 2022 how many did India spend in importing crude oil? हम लोगों ने क्रूड ऑयल पे कितने रुपए खर्च कर दिए हैं? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? 119 बिलियन यूएसडी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 119। यहाँ से आप देख सकते हो इंडिया की जो ये है बी, इसका राइट आंसर है। यहाँ से आप देख सकते हो यानी कि 119 बिलियन अमेरिकन डॉलर हम लोगों ने खर्च किए सिर्फ तेल मंगाने के लिए। आगे बढ़ते हैं। एज पर रिसेंट नोटिफिकेशन, देखिए एक्चुअली मिनिस्ट्री ने कह दिया है कि नेशनल फ्लैग पे कितनी परसेंट जीएसटी ली जाएगी, 24 परसेंट, बारह, दो या फिर जीरो। तो इंडियन गवर्नमेंट ने कह दिया है कि हम लोग झंडे पे कुछ भी जीएसटी नहीं लेंगे ताकि हर कोई झंडा फहराए, हर कोई झंडा खरीद सके। एक्चुअली झंडा खरीदना प्राइड की बात है, तो इस पे जीएसटी हम लोग नहीं लेंगे। आगे बढ़ते हैं। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 2022 जो है ना, ये इसका थीम क्या था ये बताना है आपको। सबसे पहले वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, नीचे कमेंट करके इसका जवाब बताइए आप लोग। और इसका जो राइट आंसर होगा a world of a world of eight billion, इसका राइट आंसर होना चाहिए। जी हाँ, ऑप्शन ए ही इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। विंबलडन 2022 मेंस सिंगल किसने जीता था? तो देखिए इसका राइट आंसर आप यहाँ से देख पाओगे कौन जीता था और कौन हारा था। नोवाक जोकोविच जिन्होंने जीता था, और राइट आंसर क्या है आपका, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आगे बढ़ते हैं।
According to World Population Prospect 2022 report, India is projected to surpass China. हम लोग चाइना के पॉपुलेशन के मामले में कब हरा देंगे? 2030, 2023, 2026 या 2050? तो अगले ही साल यानी कि 2023 में हम लोग जो है चाइना को पीछे कर देंगे, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. आगे बढ़ते हैं, एन एम सी 2170 ये न्यूज़ में है, आपको बताना ये क्या है। एक मिसाइल है जो कि डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया है या इंडिया की पहली लिथियम आयन सेल है। तो इसका राइट आंसर बी ही होना चाहिए। बिल्कुल देख लेता हूं मैं, जी हाँ, यहाँ से आप देख सकते हो लिथियम आयन बैटरी है जो कि इंडिया के द्वारा बनाई गई है। ऑप्शन बी आपका क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट ये किसके द्वारा रिलीज की गई है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जो है इसे रिलीज़ किया गया है। और यहाँ से दृष्टि आईएएस का आप जो है यूट्यूब चैनल का जो लिंक है वो एक्चुअली लिंक नहीं, ये स्क्रीनशॉट देख सकते हो जिन्होंने कहा है, यहाँ से देख लो, World Economic Forum release the global gender gap. चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रोजेक्ट 17 अल्फा ये क्या है आपको ये बताना है। इसरो का नया लॉन्च व्हीकल है, रसिया का नया मिसाइल है, इसराइल का लेटेस्ट मिसाइल, मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, या स्टील फ्रेगरेंट फॉर नेवी है। तो इसका राइट आंसर यही हो जाएगा। यहाँ से आप राजनाथ सिंह की फोटो भी बिल्कुल यहाँ से देख लीजिए, राजस्थान एक्चुअली राज, जो राजनाथ सिंह हैं इनकी फोटो भी देख सकते हो, और इन्होंने जो है इसको लॉन्च भी किया था इंडियन नेवी के लिए। आगे बढ़ते हैं, आपको बस ये बताना है द ओल्डेस्ट जो हिस्ट्री ऑफ यूनिवर्स है ये न्यूज़ में है, आपको बताना है कि इसे कैप्चर किया गया था किस टेलीस्कोप के द्वारा। तो नीचे कमेंट करके इस चारों ऑप्शन में से जो करेक्ट आंसर है उसको नीचे बताना है आपको। वीडियो में 50 क्वेश्चन हो चुके हैं, अगर इसकी पार्ट 2 चाहिए होगी आपको, आपने वीडियो यहाँ तक देख ली है तो पार्ट 2 ज़रूर कमेंट करें ताकि इसका पार्ट 2 रिलीज़ किया जा सके। यहाँ से मेरे ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी देख लीजिए, जिनको 99 में प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए वो ले सकते हैं, 399 में आप मेरे हैंड रिटन नोट्स ले सकते हो। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद।